नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है Uttarakhand GK MCQ practice series, जिसमें आप सभी जानते हैं हम Uttarakhand की सभी इंपॉर्टेंट किताबों को एमसीक्यू के फॉर्मेट में यहाँ पर पूरी डिटेल के साथ कवर कर रहे हैं। एमसीक्यू के फॉर्मेट में कर रहे हैं जिससे आपकी प्रैक्टिस भी अच्छे से हो जाए और डिटेल में कर रहे हैं जिससे आपका रिवीजन भी यहाँ पर हो जाए। सबसे पहले हम Ajay Rawat जी की पुस्तक को देख रहे थे और आज हम इस सीरीज की 20वीं क्लास यहाँ पर कवर करेंगे और नंबर ऑफ क्वेश्चन इस सीरीज में 400 प्रश्नों को कवर कर जाएंगे। अगर आपने इससे पहले की क्लासेस को नहीं देखा है तो आप उन्हें प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, टिहरी रियासत के वन अधिकारी पद्मादत्त रतूड़ी को प्रशिक्षण के लिए किस देश में भेजा गया था? देखिए, टिहरी के जो उस समय जब रवाई कांड हुआ था, जो प्रमुख वन अधिकारी था उसका नाम था पद्मादत्त रतूड़ी और इसको प्रशिक्षण लेने के लिए भेजा गया था फ्रांस में। ऑप्शन सी सही उत्तर यहां पर होगा। देखिए, नरेंद्र शाह का काल था, उस समय नरेंद्र शाह टिहरी के नरेश थे और उनके शासनकाल में पद्मदत्त रतूड़ी को फ्रांस भेजा गया। जब ये फ्रांस से वापस आया तो इसने वनों पर नए-नए नियम यहाँ पर लगाने शुरू कर दिए, वनों की अच्छे से नपाई शुरू कर दी, जिससे कई सारे जो गांव थे, ग्रामीणों की जो जमीन थी, उसे वन भूमि इसने घोषित करना शुरू कर दिया और वहीं से हमारा जो पूरा घटनाक्रम है रवाई कांड का वो शुरू होता है। 1927-28 के दौरान नई वन व्यवस्था इसके द्वारा लाई गई और काफी सारी जमीन जो ग्रामीणों की थी, जिस पर वो अपना अधिकार समझते थे, उन सबको उनसे छीन लिया गया। ठीक है, वो सब किसके द्वारा किया गया था? पद्मादत्त रतूड़ी के द्वारा। नेक्स्ट है हमारा, टिहरी में आजाद पंचायत का गठन किसके नेतृत्व में हुआ था? देखिए, टिहरी के अंदर, टिहरी रियासत के अंदर लोगों के वन अधिकार छीने जा रहे थे तो उनमें असंतोष पहले से था, खासकर जो रवाई जौनपुर क्षेत्र था वहां के लोगों में, वहां के ग्रामीणों में। उस दौरान एक घटना और घटी जिसकी वजह से यहां पर असंतोष और ज्यादा बढ़ गया। 1930 में नरेंद्र नगर में एक अस्पताल की नींव रखी जानी थी और उस अस्पताल की जो नींव रखनी थी, संयुक्त प्रांत का जो गवर्नर था उस समय मेलकम हेली जिसका नाम था, उसने उस अस्पताल की नींव रखनी थी। प्रश्न बन सकता है कब रखी गई? 1930 में नरेंद्र नगर में हेली के द्वारा रखी गई। तो वहां पर राजा के मेहमान आने वाले हैं, तो पूरे क्षेत्र की जनता को आदेश दे दिया गया कि आप सभी नरेंद्र नगर यहां पर पहुंचे। महीना उस समय चल रहा था दिसंबर 1930। ठंड वहां पर काफी ज्यादा थी, ठंड से बचने की कोई व्यवस्था यहां पर नहीं करी गई थी। काफी सारे लोग रवाई क्षेत्र के खासकर इस ठंड में यहां पर मारे गए।
जिससे जो असंतोष था वो और ज्यादा यहां पर फैला। ये असंतोष धीरे-धीरे बढ़ने लगा और आंदोलन के रूप में ये वहां पर बनने लगा। इस पूरे आंदोलन का जो नेतृत्व कर रहे थे वो वहां के जो आम किसान थे वो कर रहे थे। उन सभी किसानों ने मिलकर के एक समिति बनाई जो आंदोलन को चलाएगी और उस समिति का जो अध्यक्ष बनाया गया वो बनाया गया दयाराम रवाल्टा को, और बाद में उसी समिति के द्वारा एक आजाद पंचायत का गठन किया गया। अब क्योंकि समिति का प्रमुख कौन है, दयाराम रवाल्टा, तो यह किसके नेतृत्व में बनी है आजाद पंचायत? उन्हीं दयाराम रवाल्टा के नेतृत्व में बनी है। ठीक है, इस समिति जो ये आजाद पंचायत है जिसकी सिफारिशों पर बनी है, वो जो समिति है उस समिति की लगातार हर महीने बैठक होती थी और वो बैठक कहां पर ये लोग करते थे? लाखा मंडल में करते थे। जब आजाद पंचायत का गठन हो गया तो आजाद पंचायत की भी लगातार बैठकें होती थी। इसकी बैठकें तिलारी के चंदा दोजरी नामक जगह पर ये लगातार करते रहते थे। ठीक है, इसको लेकर के, आजाद पंचायत को लेकर के और रवाई कांड से थोड़ा सा समय पहले एक क्वेश्चन यहां से बन सकता है। देखिए, जब आजाद पंचायत का गठन हुआ, ये लोग लगातार तिलाड़ी नामक जगह के आसपास बैठक अपनी करते रहते थे। जब ये बात राजा को पता चली, नरेंद्र शाह को पता चली, तो उन्होंने इनको समझाने के लिए और इनके साथ समझौता करने के लिए एक व्यक्ति को भेजा था, हरिकृष्ण रतूड़ी, जो टिहरी रियासत के दीवान थे, अभी नहीं थे, पूर्व दीवान थे। हरिकृष्ण रतूड़ी इनके पास जाते हैं, लोगों से बात करते हैं, लोग उन्हें वन अधिकारों में छूट देने की बात करते हैं और उसमें परिवर्तन करने की बात कहते हैं, अपनी मांग को रखते हैं। हरिकृष्ण रतूड़ी के द्वारा आश्वासन भी दिया जाता है कि ऐसा ही होगा, लेकिन जो उस समय दीवान था, वर्तमान दीवान जो उस समय था चक्रधर जुयाल, वो किसी भी कीमत पे नहीं चाहता था कि यहां पर समझौता हो, तो ये बात यहां पर नहीं बन पाई। लेकिन क्वेश्चन बन सकता है आपके पास कि नरेंद्र शाह ने आजाद पंचायत के पास किसे भेजा था उनकी समस्या का समाधान करने के लिए, तो पूर्व दीवान हरिकृष्ण रतूड़ी को भेजा था। ठीक है, नेक्स्ट है, टिहरी में समांतर सरकार की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? आजाद पंचायत इन लोगों ने बना ली थी। आजाद पंचायत के साथ साथ उसी वर्ष 1930 में टिहरी में समांतर सरकार का गठन भी किया गया। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। और जैसे नेपाल दरबार में महाराजा के लिए 5 सरकार, महामंत्री के लिए 3 सरकार आदि उपाधियां दी जाती थी, ऐसे ही जो यहां पर दो प्रमुख व्यक्ति थे, एक का नाम था हीरा सिंह, इनको 5 सरकार की उपाधि, और एक व्यक्ति थे बैजराम, इनको 3 सरकार की उपाधि दी गई। क्वेश्चन बन सकता है कि समांतर सरकार जब बनी तो किसे 5 सरकार की उपाधि दी गई, हीरा सिंह, और किसे 3 सरकार की उपाधि दी गई, तब आप कहेंगे बैजराम। और किसकी तर्ज पर दी गई, तो नेपाल दरबार की तर्ज पर।
जो ये समांतर सरकार थी, ये जो आजाद पंचायत बनी थी, इनका जो मुख्य उद्देश्य था या इनकी जो मेन मांग थी वो क्या थी, वो पेपर में पूछी गई है। इनकी मुख्य मांग थी वन अधिकारों की वापसी, यानी इनके जो वन अधिकार छीन लिए गए हैं उनकी वापसी की ये मांग कर रहे थे। ठीक है, जब ये आंदोलन लगातार बढ़ता गया, आज़ाद पंचायत बनी, समांतर सरकारें तक बन गई, तो उस समय जो दीवान था चक्रधर जुयाल, उसने अपने ही किसी एक खास व्यक्ति को इस राज्य का, इस क्षेत्र का जो रवाई क्षेत्र था वहां का थोकदार बनाकर भेज दिया। उस व्यक्ति का नाम भी आपने याद कर लेना है, रणजीत सिंह उसका नाम था। ठीक है, क्वेश्चन बन सकता है उस समय कौन किस पद पर था। वन अधिकारी का तो आपने नाम याद रखना है जहां से सारी समस्या शुरू हुई। चक्रधर जुयाल का नाम आता है आगे, उसको लेकर के एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा। थोकदार को भी याद कर लीजिए कि किसको इस आंदोलन को तोड़ने के लिए भेजा गया था, रणजीत सिंह को भेजा गया था। ठीक है, नेक्स्ट है, रवाई कांड कब घटित हुआ था? तो टिहरी रियासत में रवाई कांड, रवाई कांड को Uttarakhand का या टिहरी रियासत का जलियांवाला बाग हत्याकांड भी कहा जाता है, इसको आपने ध्यान रखना है। और ये घटना हुई थी 30 मई 1930 को। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। देखिए यहां पर हुआ क्या था, 20 तारीख को जो समांतर सरकार, जो आजाद पंचायत थी, इनके पास अधिकारी गए, जिसमें एसडीएम सुरेंद्र दत्त शर्मा शामिल था, जो वन अधिकारी था पद्मदत्त रतूड़ी वो शामिल था, थोकदार था जो रणजीत सिंह वो शामिल था। ग्रामीणों से बात करने गए, बात नहीं बनी। जो एसडीएम था सुरेंद्र दत्त शर्मा, उसने भीड़ पर गोलियां चलाई, जिसमें जो एक व्यक्ति थे धूम सिंह, वे वहां पर शहीद हुए, एक व्यक्ति और वहां पर मारे गए। भीड़ की तरफ से भी गोली चलाई गई, सुरेंद्र शर्मा जो एसडीएम था वो घायल हुआ। ये सारी घटनाएं जब चक्रधर जुयाल को पता चली, उसने दो सैनिक दल यहां पर बनाए। ये क्वेश्चन बन सकता है, इसलिए मैं आपको पूरा डिटेल में बता रहा हूं और एक कहानी की तरह बता रहा हूं ताकि आपको चीजें याद रहें, रटनी आपको ना पड़े। तो इस घटना के बाद, ये जो घटना हुई है जिसमें एसडीएम घायल हुआ, ये 20 मई को हुई थी, ठीक है, तिलाड़ी कांड से 10 दिन पहले। तो इस दिन सैनिकों के उसके बाद, इस घटना के बाद उसने दो दल यहां पर बनाए इस आंदोलन का दमन करने के लिए। एक दल उसने भेजा जौनपुर क्षेत्र में और एक दल उसने भेजा रवाई के क्षेत्र में, ठीक है। जो जौनपुर क्षेत्र में दल गया था सेना का, उसका जो नेतृत्व कर रहे थे वो उमा दत्त डंगवाल कर रहे थे, और रवाई क्षेत्र में जो गया उसका नेतृत्व भोला दत्त पंत कर रहे थे। दोनों के दोनों उस समय डिप्टी कलेक्टर के पद पर तैनात थे, ठीक है। एक छोटा सा ये कॉन्सेप्ट, इसको आपने याद कर लेना है कि किसको किसको भेजा गया था इस आंदोलन का दमन करने के लिए। इसके बाद आती है तारीख 30 मई 1930 की। यहां पर तिलाड़ी नामक जगह पर जो आंदोलनकारी थे, जो आजाद पंचायत थी, उसका आयोजन किया गया था।
जो चक्रधर जुयाल था वो सेना लेकर के, कहा जाता है अपने साथ डेढ़ सौ सैनिकों को लेकर के वो तिलाड़ी नामक जगह पर पहुंचा। जो दो सैनिक दल उसने बनाए थे उन दोनों की सैनिक दल जो थे वो भी वहां पर आ पहुंचे। ग्रामीणों को तीन तरफ से घेर लिया गया, चौथी तरफ यमुना नदी बह रही थी। प्रश्न बनता है जो तिलाड़ी मैदान है आपका, ये वर्तमान उत्तरकाशी में पड़ता है, किस नदी के तट पर है? तो यमुना नदी के तट पर है। जब तीनों तरफ से घेर लिया गया तो चक्रधर जुयाल के द्वारा गोली चलाने का आदेश दिया गया। कई सारे लोग नदी में कूद गए और वहीं पर बह गए, वहीं से उनकी मृत्यु हो गई। कई सारे लोग पेड़ों में चढ़े बचने के लिए, उनको वहीं गोली मार दी गई। कई सारे लोगों को गिरफ्तार किया गया, सेना के कैंप में ले जाकर उनको वहां मार दिया गया। तो कई सारे लोग इस घटना में यहां पर शहीद हुए थे। इसी घटना को रवाई कांड के नाम से जाना जाता है। रवाई क्षेत्र में हुआ इसीलिए रवाई कांड, तिलाड़ी मैदान में हुआ इसीलिए इसे तिलाड़ी कांड भी कहते हैं। ठीक है, इसमें गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? चक्रधर जुयाल। इसे Uttarakhand का जनरल डायर भी कहते हैं। तो ये पूरा घटनाक्रम जिसको हमने डिटेल में यहां पर देखा। जब ये घटना घटी उस समय जो टिहरी के राजा थे वो नरेंद्र शाह थे, लेकिन वो टिहरी में मौजूद नहीं थे, वो उस समय अपनी यूरोप यात्रा पर थे। कहा जाता है अगर वो टिहरी पर होते तो ये घटना यहां पर नहीं घटती। क्वेश्चन बनता है कि जब रवाई कांड हुआ नरेंद्र शाह कहां थे? तो वो यूरोप यात्रा पर थे। ठीक है, इस घटना को लेकर के कि इसमें कितने लोग मारे गए, अलग-अलग नंबर यहां पर देखने को मिलते हैं। कुछ के द्वारा कहा गया कि यहां पर 200 लोग मारे गए, कुछ के द्वारा कहा गया 300 लोग मारे गए, लेकिन जो टिहरी रियासत की रिपोर्ट थी उसके अनुसार इस घटना में मात्र 4 लोग मारे गए थे। इसको भी आपने ध्यान रखना है। टिहरी रियासत की जो रिपोर्ट आई थी उसमें कहा गया केवल 4 लोग यहां पर मारे गए। तो ये पूरा रवाई कांड है जो कई बार पेपर में पूछा गया है। नेक्स्ट है, देहरादून में टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना कब की गई थी? देखिए, जब यह घटना घटी उसके बाद यहाँ के लोगों ने जो वॉइसरॉय था उससे काफी सारा अनुरोध किया, उसके सामने विनती करी कि जो जो अपराधी हैं उनको सजा दी जाए और जो स्त्रियां हैं, बच्चे हैं, उनको वित्तीय सहायता दी जाए, लेकिन वहां से भी उनको कोई मदद नहीं मिली। लोग उस समय रियासत से तो पहले से ही घृणा कर रहे थे और अंग्रेजों से जो उम्मीद थी वो भी उनकी पूरी नहीं हुई। तो धीरे-धीरे वो कांग्रेस के प्रभाव में आते गए और उसके बाद 1939 में टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना यहाँ पर करी गई, जिसका एक मेन उद्देश्य था कि टिहरी के अंदर प्रजातंत्र को स्थापित किया जाए, राजा बना रहे लेकिन लोकतंत्र वहां पर आए। राजा को हटाने का उनका कोई विचार वहां पर नहीं था, लेकिन वो लोकतंत्र वहां पर, प्रजातंत्र वहां पर चाहते थे। तो इसीलिए बनाया गया टिहरी राज्य प्रजामंडल। इसकी स्थापना देहरादून में हुई थी। इसको भी ध्यान रखना कहां पर हुई, नाम में टिहरी जरूर है लेकिन ये देहरादून में बना था जनवरी 1939 में।
एग्जैक्ट डेट की बात करें तो 23 जनवरी 1939 में बना था और जो इसमें महत्वपूर्ण योगदान रहा था वो श्रीदेव सुमन का रहा था। इसीलिए क्वेश्चन भी बनता है इसके संस्थापक कौन है, तो इन्हीं का नाम आपने ध्यान रखना है। हालांकि कई सारे व्यक्ति थे लेकिन जो प्रमुख हैं वो श्रीदेव सुमन थे। ठीक है, नेक्स्ट है, किस तिथि को टिहरी रियासत का भारत में विलय कर दिया गया? तो लगातार मांग करती जा रहे थे, लगातार आंदोलन चलते रहते थे। जब हम टिहरी रियासत का इतिहास पढ़ेंगे तो उसमें उसे और ज़्यादा डिटेल में जानेंगे। अभी सिर्फ रवाई कांड के बाद टिहरी राज्य प्रजामंडल और उसके बाद टिहरी का भारत में विलय, उन क्वेश्चन को आप नोट कर लीजिए। टिहरी रियासत का भारत में विलय किया गया था 1 अगस्त 1949 को। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। इसको आपने याद करना है, ये डेट सहित पूछा जाता है। टिहरी रियासत का जब विलय किया गया भारत में तो इसे एक जिले के रूप में गठित किया गया था। किसका जिला बनाया गया था? जाहिर सी बात है उस समय संयुक्त प्रांत था, तो संयुक्त प्रांत का 50वां जिला इसे बनाया गया था। इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट है, उत्तरकाशी के हरसिल में बागवानी फसलों की कृषि किसने प्रारंभ करी थी? तो देखिए, उत्तरकाशी के हरसिल में बागवानी फसलों की कृषि किसके द्वारा शुरू की गई थी? इनमें से ये करी थी फ्रेडरिक विल्सन ने। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। Uttarakhand के अंदर बागवानी को व्यापारिक व्यावसायिक तौर पर विकसित करने का जो श्रेय जाता है वो अंग्रेजों को जाता है। अंग्रेजों ने कई सारे यहाँ पर जो बागवानी फसलें थी, जो कृषि थी यहाँ पर उनकी करी, जिसमें सबसे प्रमुख था सेब। और हरसिल के अंदर सेब की खेती या सेब की पैदावार को शुरू करने वाला व्यक्ति भी कौन था? वो फ्रेडरिक विल्सन था। इसके द्वारा यहाँ पर सेब उत्पादन शुरू किया गया। इस क्षेत्र में आज भी विल्सन नाम से एक सेब प्रजाति यहाँ पर मौजूद है। तो इसको आपने ध्यान रखना है कि विल्सन नाम से किसकी एक प्रजाति है, वो सेब की है, इसी के नाम पर है, क्योंकि इस क्षेत्र में उत्तरकाशी के हरसिल क्षेत्र में सेब आदि शुरुआत जो बागवानी फसलों की वो किसने करी थी, इसी विल्सन ने करी थी। ठीक है, नेक्स्ट है, उत्तराखंड में आलू की खेती 1823 में मेजर यंग ने शुरू करी थी, किस स्थान पर? देखिए, उत्तराखंड में आलू की खेती को शुरू करने का जो श्रेय जाता है वो मेजर यंग को जाता है। ठीक है, इसने इसे 1823 में किया था और किस स्थान पर किया था? देहरादून में किया था। एग्जैक्ट पूछेगा तो मसूरी में किया था। ठीक है, नेक्स्ट है, सर्वप्रथम विदेशी आलू को नैनीताल के आसपास किसने रोपित किया था? तो उत्तराखंड में आलू, अगर डायरेक्ट ऐसा क्वेश्चन होगा, पहले भी पेपर में बना है, तब आप मेजर यंग कहेंगे 1823 मसूरी देहरादून। लेकिन अगर कहेगा विदेशी आलू की खेती उत्तराखंड में किसने शुरू करी थी और कहां करी थी, तो विदेशी आलू को सबसे पहले नैनीताल के और नैनीताल के आसपास क्षेत्र में बोया गया था और यह काम किया था हैरी बर्जर ने। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। जो मिस हैरी बर्जर थी, इनके द्वारा 1864 में नैनीताल और उसके आसपास के इलाके में विदेशी आलू की खेती यहां पर शुरू करी गई थी। ठीक है, अगला, अल्मोड़ा स्थित चौबटिया उद्यान जिसे अठारह सौ उनहत्तर में स्थापित किया गया था के पहले सुपरिटेंडेंट कौन थे? तो देखिए चौबटिया उद्यान आपके अल्मोड़ा में है और इसे 1869 में स्थापित किया गया था। कुछ जगहों पर 1870 भी दिया गया है, आपने पहला रेफरेंस 69 को ही देना है, ठीक है। इसका जो पहला सुपरिटेंडेंट यानी पहला जो प्रमुख बनाया गया था वो डब्ल्यू क्रो को बनाया गया था। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर यहां पर हो जाएगा। क्वेश्चन बनेगा जो चौबटिया उद्यान है किसके नेतृत्व में स्थापित किया गया? डब्ल्यू क्रो। डब्ल्यू क्रो ही इसका पहला सुपरिटेंडेंट था, ठीक है। इसने कई सारे फसलों को यहां पर उगाना शुरू किया, सेब, नाशपाती सब इसने यहां पर उगाने शुरू किए, उनकी पौध उगाई और फिर जिन जिनको उनकी खेती करनी थी उनको वो पौधे ये देता था, इस उद्यान के द्वारा मतलब दी जाती थी, ठीक है। इस उद्यान को लेकर के दो तीन बातें पूछी जा सकती हैं। अठारह सौ इक्यानवे तक जो डब्ल्यू क्रो था वो इसका प्रमुख रहता है, लेकिन 1891 में इसकी मृत्यु हो जाती है और उसके बाद इसका क्या किया जाए इस उद्यान का, उसके लिए अंग्रेजों ने कई सारे प्रयास किए, इसे लीज पर देने का प्रयास किया, इसको बेचने का प्रयास किया, लेकिन कोई फायदा वहां पर नहीं हुआ। अंततः इसे वन विभाग को सौंप दिया गया। वन विभाग को सौंपने के बाद 1914 में इसे कुमाऊं कमिश्नर के अधीन कर दिया गया, ठीक है। यानी अब इस उद्यान का जो प्रमुख है वो कुमाऊं कमिश्नर है, तो उसको आपने ध्यान रखना है वो कब बनाया गया, 1914। क्रो के मरने के बाद वन विभाग को यह दे दिया गया था, ठीक है। एक क्वेश्चन और याद कर लीजिए, जो ये चौबटिया उद्यान है इसमें हिल फ्रूट रिसर्च स्टेशन इसकी स्थापना कब करी गई, तो उसे 1932 में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट है, नैनीताल के रामगढ़ में किस फल उद्यान लगाया था? देखिए नैनीताल के रामगढ़ में किसने फल उद्यान लगाया था, प्रश्न यहां पर यह होगा। देखिए उत्तराखंड में पहले शुरुआत में जब 1824 के आसपास चाय की खेती के सुझाव आने शुरू हुए, अभी हम उस पूरे कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे, तो चाय के बागान उस समय उत्तराखंड में ज्यादा थे। लेकिन अठारह सौ उनहत्तर में जब ये चौबटिया उद्यान यहाँ पर लगा, तरह तरह की फलों की यहाँ पर खेती शुरू हो गई थी, तो वो जो चाय के उद्यान थे वो फल उद्यान में बदलने शुरू हो गए थे। जगह जगहों पर फल उद्यान स्थापित होने लगे। उसी क्रम में रामगढ़ में एक फल उद्यान स्थापित हुआ जिसे पी ई डेरियाज ने स्थापित किया था। प्रश्न बनता है डेरियाज का फल उद्यान कहां पर स्थापित था, तब आप कहेंगे रामगढ़ में। डेरियाज के अलावा एक और व्यक्ति है जिसका नाम आपने याद रखना है, व्हीलर। व्हीलर ने घोड़ाखाल और जालना में अपने फल उद्यान स्थापित किए थे। इन दोनों के नाम पूछे जाते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन और याद कर लीजिए, उस समय फलों का जितना भी व्यापार होता था पहाड़ी इलाकों में कुमाऊं के अंदर, वो सभी नैनीताल जिले के माध्यम से ही होता था।
यानी कि अगर कोई भी फल है, अगर वो नैनीताल के बाहर भी उगाया जा रहा है, जैसे रानीखेत में उगाया जा रहा है, तो उसको पहले नैनीताल लाया जाएगा, फिर वहीं से उसे बाहर बेचा जाएगा। तो किस जिले के माध्यम से होता था सारा व्यापार फलों का? वो नैनीताल के माध्यम से ही होता था। ठीक है, नेक्स्ट है, कुमाऊं में केसर की खेती को बढ़ावा देने के लिए किस देश से केसर के बीज मंगाए गए थे? कुमाऊं के अंदर केसर की खेती को प्रोत्साहित करने के लिए नीदरलैंड से केसर लाया गया था। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। नीदरलैंड को पहले हॉलैंड के नाम से भी जानते हैं, तो इसको आपको ये वाला नाम भी याद करना है क्योंकि किताब में यही नाम दिया गया है। हॉलैंड को ही आज हम किस नाम से जानते हैं? नीदरलैंड। ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं कि किस फसल को या किसकी किस्म को कहां से लाया गया। जैसे पेपर में पूछा गया था एक बार, चाय कहां से मंगाई गई थी, जो यहां पर लगी सबसे पहले वो चीन से मंगाई गई थी। उसी प्रकार केसर कहां से मंगाया गया था? ये नीदरलैंड से। नीदरलैंड से इस केसर को जब लाया गया तो दो जगहों पर इसको लगाया गया, एक नैनीताल में और एक नैनीताल के नजदीक जो आपका ज्योलीकोट पड़ता है वहां पर। ज्योलीकोट में जो केसर लगा उससे कोई अच्छा परिणाम नहीं निकला, नैनीताल वाले में थोड़ा बहुत इनको फायदा यहां पर हुआ। तो कहां कहां पर लगा वो आपको पता होना चाहिए, तो इसको आपने याद करना है। कुछ और इंपॉर्टेंट फसलें या किस्में हैं जो पूछी जा सकती हैं, जैसे जैतून के पौधे कहां से मंगाए गए थे? उस समय जैतून के पौधे फ्रांस से मंगाए गए थे। वाइन प्लांट के लिए अंगूर के जो किस्म मंगाए गए थे वो इटली से मंगाए गए थे। ठीक है, स्ट्रॉबेरी की दो प्रमुख किस्में, दो उन्नत किस्में थी जिनके नाम भी पूछे जा सकते हैं, हालांकि इतना डिटेल में शायद ना जाए, लेकिन नोट कर लीजिए। एक था रॉयल सॉवरेन और एक था नोबल। ये दोनों किसकी किस्में थी? स्ट्रॉबेरी की, और इन्हें इंग्लैंड से मंगाया गया था। आलू की सबसे लोकप्रिय प्रजाति लॉग कीपर को कुमाऊं में लाने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो देखिए, आलू की सबसे लोकप्रिय प्रजाति जो उस समय प्रसिद्ध हुई वो थी लॉन्ग कीपर, और इसे यहां पर लाने का श्रेय, कुमाऊं में लाने का श्रेय नॉर्मन गिल को जाता है। नॉर्मन गिल कौन है? कुमाऊं गवर्नमेंट गार्डन के प्रमुख थे। 1909 में जो गार्डन बना था उसके प्रमुख थे नॉर्मन गिल। ठीक है, नेक्स्ट है, भवाली में पोटैटो रिसर्च स्टेशन की स्थापना कब करी गई थी? देखिए, भवाली नैनीताल के अंदर बनाया गया था पोटैटो रिसर्च स्टेशन और इसे बनाया गया था 1943 में। ऑप्शन बी सही उत्तर यहां पर होगा। उस समय दिल्ली में इंपीरियल कृषि अनुसंधान केंद्र स्थापित था और उसी संस्था के अधीन इंपीरियल पोटैटो रिसर्च स्टेशन बनाया गया था भवाली में 1943 में। बोसी सेन के द्वारा 1924 में विवेकानंद कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना किस स्थान पर करी गई थी? देखिए, बोसी सेन के द्वारा विवेकानंद कृषि अनुसंधान संस्थान बनाया गया था। पेपर में आया है कि इसके संस्थापक कौन है, तो आप कहेंगे बोसी सेन।
कब बनाया था इन्होंने? 1924 में बनाया था। आपको लोकेशन बतानी है, सिंपल सा आंसर हो जाएगा कोलकाता। ऑप्शन सी सही उत्तर यहां पर होगा। देखिए जो ये विवेकानंद कृषि अनुसंधान संस्थान है, इसकी जो शुरुआत होती है, इसकी जो स्थापना होती है वो कोलकाता में होती है। कब होती है? 1924। आज की डेट में ये आपके अल्मोड़ा में स्थित है। अल्मोड़ा में इसे कब लाया गया था? तब आप कहेंगे 1936। ठीक है, तो दोनों क्वेश्चन बनते हैं। अगर आपके पास ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि बोसी सेन द्वारा 1936 में विवेकानंद कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना कहां पर की गई, अगर 1936 का पूछे तब आप अल्मोड़ा को कहेंगे। लेकिन आपको पूरा कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि इसके जो संस्थापक थे उन्होंने इसे बंगाल में कलकत्ता में स्थापित किया 24 में, और 1936 में इसे अल्मोड़ा में वो लेकर आए थे। इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो पर्वतीय सब्जियों में शोध करके उनको बढ़ावा देना था, ठीक है, इस संस्थान का। नेक्स्ट है, 1824 में किसने उत्तराखंड में चाय की खेती करने का सुझाव दिया था? तो देखिए उत्तराखंड में चाय की खेती का सर्वप्रथम सुझाव किसने दिया था? कुछ जगहों पर ऐसा भी दिया है कि ना सिर्फ सुझाव दिया बल्कि छोटे स्तर पर शुरू भी किया था। तो किसके द्वारा ये किया गया था? बिशप हेबर के द्वारा। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। 1824 में बिशप हेबर ने सुझाव दिया या छोटे स्तर पर शुरू किया, इसको आपने ध्यान रखना है, ठीक है। 1827 में एक और अंग्रेज अधिकारी को यहां पर भेजा जाता है जिसका नाम था डॉक्टर रायले। डॉक्टर रायले 1827 में आता है। 1831 में ये सरकार को, जो यहाँ की सरकार थी और जो देश की उस समय सरकार थी अंग्रेजों की, दोनों को बताता है कि यहाँ पर चाय की खेती के लिए सबसे अच्छी दशाएं हैं, आप यहाँ चाय की खेती कर सकते हैं। वो कौन कहता है? डॉक्टर रायले, ठीक है। अगला, वर्ष 1834 में निम्न में से किसके द्वारा चाय कमेटी का गठन किया गया था? ये क्वेश्चन पेपर में बना था कि चाय कमेटी कब बनी, तो आप कहेंगे 1834 में बनी थी, ठीक है। इसका गठन किसने किया था? गठन इसका किया था वायसराय विलियम बेंटिक ने, जो गवर्नर जनरल उस समय था, क्योंकि वायसराय तो अभी नहीं कहेंगे, अभी गवर्नर जनरल जो था विलियम बेंटिक, इसके द्वारा किया गया था। देखिए डॉक्टर रायले ने अपनी सलाह दी, 27 में आया था, 31 में कहा कि आप यहां पर चाय की खेती को शुरू कर सकते हैं। ट्रेल को भी कहा, बेंटिक को भी कहा, और इसी को देखते हुए बेंटिक ने भारत में चाय कमेटी का गठन किया 1834 के अंदर, जिसका मेन काम क्या था कि चाय के बागान लगाने के लिए ज़मीनों को ढूंढना, खासकर उत्तराखंड के अंदर ही चाय के बागानों के लिए जो चाय के पौधे उनकी व्यवस्था करना, वो इस चाय कमेटी का काम था। इसको अपने ध्यान रखना है किसने बनाया था, इसको विलियम बेंटिक ने बनाया था ट्रेल के शासनकाल में, ठीक है। नेक्स्ट है, राज्य में व्यापक स्तर पर चाय की खेती किसने शुरू करी थी?
तो व्यापक स्तर पर चाय की खेती शुरू करने का श्रेय डॉक्टर रायले को ही जाता है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। 1834 में चाय कमेटी बन गई थी। 1835 के अंत तक चाय के पौध पहली बार यहां पर आ चुके थे उत्तराखंड के अंदर, और उनको सर्वप्रथम कहां-कहां पर लगाया गया? तो उनको लगाया गया अल्मोड़ा के लक्ष्मेश्वर और भीमताल के नज़दीक उनको लगाया गया था। तो पहली बार राज्य में व्यापक स्तर पर चाय की खेती जो शुरू करी गई वो डॉक्टर रायले के नेतृत्व में ही करी गई थी। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। कब करी गई? 1835 में। उस समय स्वतंत्र रियासत भी है टिहरी रियासत। क्वेश्चन बनता है टिहरी रियासत में कब करी गई, तो भी 1835। ठीक है। अल्मोड़ा के लक्ष्मेश्वर में चाय का बगीचा किसने स्थापित किया था? उत्तराखंड में स्थापित होने वाले पहले चाय के बगीचे के रूप में जाना जाता है लक्ष्मेश्वर चाय बगीचे को, और इसे स्थापित करने का जो श्रेय जाता है वो जाता है डॉक्टर फॉकनर को। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर यहां पर होगा। चाय की खेती जब शुरू की गई 1835 में, तो शुरुआत में उसकी पौध कहां पर लगाई गई थी? सबसे पहले यहीं पर लक्ष्मेश्वर में लगाई गई थी, साथ में भीमताल में। तो लक्ष्मेश्वर चाय बागीचा किसके द्वारा स्थापित है? तब आप कहेंगे डॉक्टर फॉकनर के द्वारा। ठीक है। इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट चाय के बागीचे हैं जिनको लेकर के सवाल बनता है कि किसने उस बगीचे को स्थापित किया था और कब किया था। इसके अलावा एक आता है हवाला बाग में। हवाला बाग में जो चाय का बगीचा बना वो 1841 में बना, जिसे मेजर कॉर्बेट ने बनाया था। ठीक है। इसके अलावा पौड़ी के अंदर 1843 में बना, जिसे कैप्टन हडलस्टन ने बनाया था। देहरादून के कौलगीर में एक चाय का बगीचा स्थापित किया गया था 1844 में। इस कौलगीर वाले बगीचे को डॉक्टर जेमिसन ने यहां पर स्थापित किया था। Doctor Jamieson basically doctor Falconer का ही उत्तराधिकारी था। ठीक है, यानी इसके जाने के बाद यही यहाँ का प्रमुख बना था इन बागानों का। तो इसने एक बागान नया स्थापित किया देहरादून के कौलगीर में। बाद में इस बागान को 1867 में सिरमौर के राजा को बेच दिया गया था। इसको भी ध्यान रखना। ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चाय बागान जो पेपर में पूछे जा चुके हैं और आगे भी जा सकते हैं, इनको याद करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने uttarakhand gk से संबंधित 20 और प्रश्नों को यहाँ पर कवर किया, इनको अतिरिक्त तथ्यों के साथ कहानी के रूप में एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ कवर करने का प्रयास किया। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.